अभी हम समझते हैं sources and uses of carbohydrates, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो ये जो है हमें तरह तरह से जो है सोर्सेज होते हैं इसके, हमें जो है फ्रूट्स वगैरह से होते हैं, हम डेली लाइफ में जो भी ग़िज़ा जो है इनटेक कर रहे होते हैं वहाँ से हमें मिलते हैं। एंड इसके यूजेस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं हमारी लाइफ के अंदर, हमारी जो बॉडी है, बायोलॉजिकल सिस्टम्स है, उसमें भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है as a energy source and other more sources we will discuss later. तो अब इसके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस भी है, यूजेस भी बहुत ज़्यादा हैं एंड सोर्सेज भी हैं। Then first of all हम इसके देखेंगे हमें कहाँ कहाँ से ये जो है हमें ऑब्टेन होते हैं, हमें इसकी सोर्सेज कहाँ कहाँ से मिलती हैं, ठीक है ना। तो कार्बोहाइड्रेट्स जो है इंपॉर्टेंट फैक्टर होते हैं फूड का जो है, and obtain from various sources like fruits, vegetables and dairy products वगैरह, मिल्क हो गया एंड फर्दर मोर, तो यहाँ से हमें मिलते हैं। तो इन्होंने ऐसे ही हमें बताया हुआ है लाइन के तौर पर, बट यहाँ पर एक टेबल बना हुआ है जहाँ पर हमें, तो यहाँ पर हमारे पास टेबल एक बनाया हुआ है जिसमें हमें यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट्स बताए गए हैं। इनकी तीन टाइप्स हैं, मोनोसेकेराइड, ओलिगोसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड, इनके सोर्सेज दिए हुए हैं, ठीक है ना। तो मोनोसेकेराइड क्या होते हैं हमने बताया था, जिसके बाद वन शुगर हो, ठीक है ना, वन शुगर कंटेनिंग मॉलिक्यूल, अगर हम इसको हाइड्रोलाइज करें फर्दरली तो ये फर्दरली शुगर मॉलिक्यूल्स में नहीं ब्रेक होंगे। तो ग्रेप्स हो गए, हनी हो गया, हनी शहद को कहते हैं, ग्रेप्स अंगूर को कहते हैं, गुआवा जो है जैतून, एंड मोलासेस यानी गुड़, गुड़ को कहते हैं भाई, गुड़ खाया होगा आपने, एंड गुड़ अच्छा भी होता है बहुत ज़्यादा शुगर से तो, ठीक है ना, गुड़ होता है। एंड हनी शहद, हनी को डबल लिख दिया तो, एंड ई टी सी वगैरह बहुत सारी जो है सोर्सेज होती हैं। ये कुछ चार हैं, आपने याद रखनी है कि मोनोसेक्राइड्स जो है हमें इन चार सोर्सेज से मिलते हैं, यानी सिंगल शुगर कंटेनिंग मालिक्यूल्स, ठीक है। देन टॉक अबाउट ओलिगोसेक्राइड्स, यानी दो से लेकर दस शुगर मालिक्यूल्स, ठीक है ना, दो से लेकर दस शुगर मालिक्यूल्स। तो सुक्रोज डाइसेक्राइड, सुक्रोज जो है हमारे पास टॉफ़ीज़ वगैरह में भी जो है यूज़ होता है। नेचुरली अगर सोर्सेस को देखें तो हमारे पास शुगर केन होता है, शुगर बीट चुकंदर होता है, यानी चीनी वाला या जो है होता है, एक टाइप होती है, बीट रूट चुकंदर को कहते हैं, I think Lal colour का होता है। गाजर में पाया जाता है मेपल, मेपल जो होता है एक ट्री का नाम है, मेपल एक ट्री का नाम है, तो उसका एक फ्रूट होता है, उसको पता नहीं है एस से नाम मुझे याद नहीं आ रहा क्या था उसका एस से नाम, तो वो शायद जो है एक अखरोट की तरह होता है वो फ्रूट, I think so. तो मेपल एक ट्री का नाम है, उसका फ्रूट भी होता है, तो मेपल जो एक फ्रूट होता है वहाँ पर भी पाया जाता है। पाइनएप्पल, ठीक है ना, देखा होगा आपने, और एक्सेट्रा। तो लैक्टोज है, लैक्टोज जो है हमारे पास लैक्टोज कहाँ मिल्क में पाया जाता है, डेयरी प्रोडक्ट है। माल्टोज, वीट, बार्ले, वीट कहते हैं हमारे पास गंदम को, बार्ले जो है हमारे पास जौ को कहते हैं, जू पता नहीं क्या है। तो रेफिनोज, लीगम्स, लीगम्स किसे कहते हैं, लेग्यूम्स, दालें, दालों में हमारे पास जो है ओलिगोसेक्राइड्स होते हैं, ओलिगोसेक्राइड भी होते हैं। अब दालों के अंदर ओलिगोसेक्राइड भी होते हैं, पॉलीसेक्राइड्स भी होते हैं। वीट के पास भी पॉलीसेक्राइड्स होते हैं भाई, पॉलीसेक्राइड्स होते हैं कुछ हद तक, बट वीट के पास माल्टोज होता है, माल्टोज होता है, ठीक है ना, वीट के पास माल्टोज होता है। तो so that there is a thing that we can say It is such type of oligosaccharide and some types of polysaccharides. Okay, तो नीचे देखो पॉलीसेकेराइड दिया हुआ है। तो पॉलीसेकेराइड बेसिकली तीन टाइप का होता है। पॉलीसेकेराइड का तो काम ही होता है स्टोरेज के लिए हम यूज़ करते हैं। सेलुलोज होता है हमारे जो है हमारे पास सेलुलोज एंड स्टार्च जो है प्लांट के अंदर पाया जाता है तकरीबन। स्टार्च प्लांट का सोर्स है। ग्लाइकोजन हमारे ह्यूमन जो एनिमल्स में पाया जाता है। तो सेलुलोज का एक काम होता है, अच्छा सोर्सेज है ना, सेल जो है सेल वाल के अंदर पाई जाती है। सेल वाल जो है सेलुलोज से बनी हुई होती है। सेलुलोज एंड अदर जो है टाइप के जो होते हैं एलिमेंट्स है, काइटिन भी इसी टाइप का होता है। तो सेल वाल जो है सेलुलोज से बनी हुई होती है। जो है कॉटन, कॉटन 95% सोर्स होती है। 95% क्या कॉटन में सेलुलोज होता है, 95 बुक के अकॉर्डिंग, बट 87% तक भी होता है। सीरियल फूड्स जो बच्चों के होते हैं, आपने देखा होगा कि सीरियल फूड्स वगैरह जो खाते हैं उनको आप बना के देते हैं। वीट हो गया, बार्ले हो गया, ये हम भी यूज़ करते हैं, तो गुन हो गया, तो उसमें भी जो है हमारे पास आ, कुछ हद तक ये चीज़ें पाई जाती हैं। पोटैटोज़, पोटैटोज़ रिच सोर्स होते हैं हमारे पास इनके पॉलीसेक्राइड्स के। लीग्यूम्स, लीग्यूम्स दालों को कहते हैं, दालें, ठीक है ना, दालें कहते हैं। आपके पास प्रोटीन्स में भी रिच होती हैं एंड हमारे पास कार्बोहाइड्रेट्स में भी रिच होती हैं। एंड कुछ अलग तरह की जो है रूट वेजिटेबल्स होती हैं हमारे पास, उनमें भी पाया जाता है स्मॉल अमाउंट में, बट ये रिच सोर्सेज होती हैं, these are the rich sources. And liver के अंदर, मसल्स के अंदर सोर्सेज ऐसे कि मसल्स के अंदर पाए जाते हैं ग्लूकोज हमारे पास, ओ सॉरी उसके पास ग्लाइकोजन लिवर में पाया जाता है, ठीक है ना। ग्लाइकोजन एक पोली जो है हमारे पास चेन्स होती है ग्लूकोज की पाई जाती है, एंड प्लांट्स के अंदर स्टार्च पाई जाती है। तो ये कुछ सोर्सेज हैं, they are such type of sources, ठीक है ना। तो हम बताते हैं यहाँ पर। तो पॉलीसेकेराइड कॉर्न वगैरह में पाया जाता है, कॉर्न्स वगैरह लाइक this, ठीक है ना। तो यहाँ पर एक do you know लिखा हुआ है, तो उसको हम लास्ट में समझेंगे, ठीक है ना। तो उसको समझने के बाद इसको थोड़ा पढ़ लेंगे। तो पहले हमें ये नीचे वाला पढ़ना होगा, ओके, ठीक है ना। Sources Uses Of Carbohydrates, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट्स के यूजेस क्या हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल तो कार्बोहाइड्रेट जो ये टोटल ओवरऑल कार्बोहाइड्रेट की बात कर रहे हैं जिसमें हर टाइप आ जाएगी। तो इसमें जो है ग्लूकोज आ जाता है। ग्लूकोज हमारे पास एनर्जी सोर्स होती है जिससे हमें एटीपी मिलती है, तो ठीक है ना। ग्लूकोज हमारे पास फोटोसिंथेसिस में बनता है, तो ये एनर्जी सोर्स होता है। अगर ये ना हो तो हम भी ना हो, हम काम करने की सलाहियत ना हो हमें। तो ये प्लांट्स एंड एनिमल्स दोनों में एनर्जी का सोर्स होता है ग्लूकोज, ठीक है ना। ग्लूकोज उससे ही सारा जो है काम होता है। तो ये प्लांट के स्ट्रक्चर को मेंटेन करते हैं। क्या सेलुलोज होता है, सेलुलोज क्या करता है, प्लांट का स्ट्रक्चर कैसे मेंटेन करता है। उसके पास क्या होता है हमारे पास, एक मैं आपको चीज़ दिखाऊं कि प्लांट के पास एक लेयर होती है, एक जो है हमारे पास आउटर लेयर होती है सेल मेम्ब्रेन के बाहर, डेट is called के सेल वाल, ठीक है ना। तो सेल वाल जो है टर्जिडिटी को मेंटेन, जो हमारे पास जो है सेल की इंटीग्रिटी को मेंटेन करके रखता है टर्जिडिटी को, एंड ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है वाटर की स्टोरेज में, एंड वाटर जो है हमारे पास सेल को सपोर्ट मिल जाती है, ठीक है ना। वाटर को स्टोर भी करता है तो, और ये बहुत ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग होता है और जो है हमारे पास टाइट होता है, जैसे हमारे पास जो है प्लांट के सेल को एक जो है स्ट्रक्चर जो है एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड हो जाती है। तो जनरली सेल वाल ज़्यादा से ज़्यादा जो है हमारे पास ये चीज़ें जो पाई जाती हैं वुड वगैरह में, वुड देखा है आपने बहुत ज़्यादा सख्त होता है, so that you will see that बहुत ज़्यादा वो टाइट होता है एंड ये जो है हमारे पास स्ट्रेंथ करता है जो प्लांट को, ठीक है। Okay, and now talk about the next thing that is the carbohydrates in the form of starch. तो स्टार्च जो होती है, कार्बोहाइड्रेट जो होती है स्टार्च की फॉर्म में होती है प्लांट्स के अंदर, ठीक है ना। प्लांट्स जो है स्टार्च के फॉर्म में इसको एनर्जी को स्टोरेज करते हैं। हमारे पास मोबाइल के अंदर क्या एक चीज़ पाई जाती है, वो होती है बैटरी, ठीक है ना। हमारे पास क्या पाई जाती है, वो होती है बैटरी, ठीक है, बैटरी। तो वो क्या करती है, हमारी जो एनर्जी को स्टोर करती है, एनर्जी को स्टोर करती है। तो प्लांट्स के अंदर भी एक अलग टाइप की बैटरी होती है, उसका नाम दिया हुआ है हमने स्टार्च, वो एनर्जी को सोर्स करती है। और एनिमल्स में अलग टाइप की बैटरी होती है, एनिमल्स की बैटरी का नाम है ग्लाइकोजन। तो ये क्या करती है, ये एनर्जी को स्टोर करती है, ठीक है ना, समझ आ गया होगा आपको। तो स्टार्च एनिमल्स में, ग्लूकोज जो है मैमल्स में, ठीक है ना, सर्व एनर्जी स्टोरेज, एनर्जी स्टोरेज के लिए काम करती है, ठीक है ना, जब ज़रूरत होती है तो टूट जाते हैं। तो चौथा point, they keep our body blood sugar levels in check. तो uh, इसका काम नहीं होता चेक करना। ये मुझे पॉइंट बिल्कुल समझ नहीं आया कि ब्लड के चेक कैसे करेंगे कार्बोहाइड्रेट, यार ये सोर्स है हमारे पास, तो ये ब्लड के लेवल्स को चेक कैसे करेंगे, ये ब्लड के शुगर लेवल को मेंटेन कर सकते हैं। आफ्टर ईट का हम इसको इनटेक करें तो इसको मेंटेन करते हैं, बट ये चेक कैसे करते हैं यार, चेक करने के लिए तो रिसेप्टर्स होते हैं हमारे पास बॉडी के अंदर स्पेशलाइज्ड, तो वो चेक करते हैं। तो चौथा पॉइंट मुझे बिल्कुल सही नहीं लगा। हाँ मेंटेन कर सकते हैं, हम खाएंगे तो उसको पेन के जो है हमारे पास अगर नीड होगी तो उसको जो है हमारे पास क्या डाइजेस्ट करके हमारे ब्लड जो है स्ट्रीम में जो है भेज दिया जाएगा। अगर ज़्यादा अगर हमारे पास ग्लूकोज है तो इंसुलिन निकलेगा तो अपना काम करेगा, तो मेंटेन कर सकता है, बट चेकिंग का काम इसका नहीं है। बॉडी के पास नर्वस कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा है और वो उससे काम करके चेक करवा लेता है, इसका कोई काम नहीं है। Sucrose is a food additive. आप जो भी टॉफ़ीज़ वगैरह खाते हैं, आप कुछ भी टॉफ़ीज़ वगैरह खाते हैं, आपने देखा होगा जो है जैम्स हो गई, फ़ोटो जो है जेलीज़ होती हैं, वो जो होती हैं मीठीज़ होती हैं, तो वो जो मीठी होती हैं तो वो सुक्रोज़ की वजह से होती हैं। तो सुक्रोज़ जो होते हैं हम ऐड करते हैं फूड एडिटिव्स में, तो उसके कुछ प्रोसेसेस होते हैं, लाइक वहाँ पर जो होती है हमारे पास इसको सुक्रोज़ को जो होते हैं डिज़ोल्व करवाते हैं वाटर के अंदर, दो प्रोसेस होते हैं, अलग अलग टाइप के प्रोसेस होते हैं, आगे मैकेनिज्म अलग होता है किस टाइप से हम टॉफ़ीज़ वगैरह में ऐसे मीठी मीठी चीज़ों में, तो ये कॉन्फेक्शनरीज यानी हमें जो हेल्प करती हैं फॉर सपोज टॉफ़ीज़ वगैरह, तो ये फूड एडिटिव है, ठीक है ना। शुगर अगर कार्बोहाइड्रेट ना हो हमारे खाने में तो खाना हमें मीठा ना लगे, मीठा नहीं लगेगा तो बच्चे खाएंगे नहीं। टॉफ़ीज़ के अंदर सुक्रोज़ ना हो तो कौन बच्चा खाएगा यार कड़वी टॉफ़ी, मुझे बताओ। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है और उनकी जो मार्केटिंग भी होती होती है। कार्बोहाइड्रेट फाइबर, तो एक कार्बोहाइड्रेट के फाइबर्स होते हैं, एक डाइटरी फाइबर मैं कहूँ आपको, हाई लेवल की बात है बट फिर भी समझाता हूँ मैं आपको। कार्बोहाइड्रेट फाइबर्स वो फाइबर होते हैं जो आपके बॉडी के अंदर डिसॉल्व जो है हमारे पास डाइजेस्ट नहीं होते। ये प्लांट्स हमें मिलते हैं आई थिंक सो, तो डाइटरी इसको भी फाइबर कहा जाता है। ये डाइजेस्ट नहीं होते हमारी जो है हमारे पास नॉर्मल ह्यूमन में डाइजेस्ट नहीं होते। तो ये कोलेस्ट्रॉल को जो है हमारे पास रिडक्शन में, कोलेस्ट्रॉल की रिडक्शन में काम करते हैं। अब ये मत पूछिएगा कैसे काम करते हैं, आगे आप जाकेंगे जाएंगे अगर आपको फिर भी मालूम करना तो एल डी एल सर्च कर देना नेट पर, L D L cholesterol reduction by carbohydrate fibre, ठीक है ना, तो आपको पूरा मिल जाएगा आपके पास पेपर्स वगैरह। तो ये हेल्प करते हैं हमारे पास क्या, कोलेस्ट्रॉल की रिडक्शन में एंड ब्लड प्रेशर रेगुलेशन। तो अभी रिसर्चेज आई है तो अगर जो भी बंदा कार जो है कार्बोहाइड्रेट्स खा रहा है कोई भी, तो उसका जो ब्लड प्रेशर है वो लो हो जाता है। मतलब किसी का यानी लो मतलब ऐसे कि किसी का हाई जो है ना, हाई ब्लड प्रेशर है तो वो मेंटेन यानी कम हो जाएगा। तो कार्बोहाइड्रेट्स का जो कुछ रिसर्च पेपर्स का वर्क आया था तो वहाँ पर कहा गया था कि कम हो जाता है। तो ये मेंटेनेंस में भी हेल्प करता है। ब्लड शुगर अगर किसी को बहुत ज़्यादा तो कार्बोहाइड्रेट्स का इंटेक कर सकता है। इन्फ्लामेशन भी ब्लड की जो है बहुत ज़्यादा इंप्रूव करता है। Carbohydrate coexist with a variety of protein and lipids in biosystem. तो ये कुछ ये बात कर रहा है कि कुछ मालिक्यूल्स होते हैं बायो, जो कार्बोहाइड्रेट्स होता है ना, तो एक glucose for suppose glucose is a carbohydrate, ठीक है ना, ग्लूकोज। तो ग्लूकोज जो होता है एक एग्जिस्ट करता है अलग नेचर के साथ, प्रोटीन्स के साथ, लिपिड्स के साथ बायोसिस्टम में, मतलब हमारे सेल के अंदर। तो आपने कभी ये पढ़ा है हमारे पास ग्लाइकोलिपिड होती है सेल मेम्ब्रेन के अंदर, तो ये ग्लूकोज किसके साथ, इसको मैं मिटाऊं, कुछ कांजी कुछ कॉन्जुगेटेड मालिक्यूल्स होते हैं लाइक ग्लूको ग्लाइकोप्रोटीन्स, ग्लाइकोप्रोटीन्स आपने सुना होगा नाम, ग्लाइकोलिपिड्स, ग्लाइकोलिपिड्स। तो ऐसे इनके साथ और भी मालिक्यूल्स होते हैं। तो ग्लूकोज की उनके साथ यानी बॉन्डिंग होती है, उनका जो है एक फार्म होता है, एक बड़ा मालिक्यूल ग्लाइकोलिपिड्स, ग्लूकोज और लिपिड्स, ठीक है ना, ग्लूकोज और लिपिड्स, ग्लूकोज और प्रोटीन्स, ठीक है ना, ऐसे कुछ फार्म होते हैं और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ग्लाइकोलिपिड हमारे पास कहाँ ग्लाइकोलिपिड्स होते हैं मौजूद हमारे पास सेल मेम्ब्रेन के अंदर, तो उसकी फ्लूइडिटी को जो है हमारे पास मेंटेन करते हैं लिपिड्स वगैरह। तो समझे आप बात को, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। यानी ये पूरी लाइन ये कहना चाहती है कि ग्लूकोज कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं ना, अलग वैरायटी के साथ भी हमारे पास मौजूद होते हैं, ग्लाइकोप्रोटीन, ग्लाइकोलिपिड्स, समझे आप इस बात को। तो अब एक और चीज़ होती है जो हमारे पास प्रोवाइड करती है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट जो होती है जो हमारे पास क्या, बल्क एंड फाइबर, यानी कुछ कार्बोहाइड्रेट सेलुलोज, सॉरी सेलुलोज जो है एक प्रोवाइड करता है चीज़ bulk and fibre, fibre can not be digested, okay, ठीक है ना। तो कुछ चीज़ें यानी उसके पास सेलुलोज प्रोवाइड करता है फूड के अंदर, तो उनसे क्या होता है हमारे पास, क्या it promotes peristalsis in the intestine. तो what is this term called, इसको ये क्या है, पेरिस्टालिस, पेरिस्टालसिस, ठीक है ना। तो इसका मकसद क्या है, तो ये एक हमारे पास मोशन होती है, एक ये मूवमेंट होती है, एक इसको मूवमेंट कहा जाता है। हमारे पास इंटेस्टाइन होता है ना हमारे पास इंटेस्टाइन, तो उसकी वेव टाइप एक मूवमेंट होती है, वेव लाइक। तो एक वेव लाइक मूवमेंट होती है जो फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है। तो पेरिस्टालिसिस को जो है इसको इम्प्रूव करने में क्या बढ़ाता है, तो उतनी अच्छी हमारे पास क्या होती है, डाइजेशन होती है। तो इसके नतीजे यानी आठवें पॉइंट के नतीजे, सेलुलोज के नतीजे हमारे पास कॉन्स्टिपेशन के चा-, जो चांसेस होते हैं बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाते हैं, ठीक है ना। कॉन्स्टिपेशन के चांसेस क्या हो जाते हैं, रिड्यूस हो जाते हैं, ठीक है। तो ये याद करना, पेरिस्टालसिस जो है एक मूवमेंट होती है जो है हमारे पास इंटेस्टाइन में होती है, वो वेव लाइक मूवमेंट होती है जो कि हमारे फूड को डाइजेस्ट करने में हेल्प करती है, ठीक है ना। सिंपल वर्ड्स में ऐसे मैं आपको एक्सप्लेन कर सकता हूँ उस चीज़ को। सेलुलोज जो है हमारे पास रॉ मटेरियल में भी यूज़ होता है। फॉर सपोज रॉ मटेरियल कौन सा, कॉटन, कॉटन जो कॉटन में यूज़ होता है 95%, ठीक है ना। एज लाइक दिस टेक्सटाइल में भी यूज़ होता है, पेपर के अंदर भी यूज़ होता है, एंड कॉटन में आपको एग्जांपल दे दी, कॉटन में भी यूज़ होता है अलग अलग प्रोडक्ट्स में सेलुलोज, ठीक है ना। तो इसकी भी इंपॉर्टेंस ये है। स्टार्च जो होती है हमारे पास पेपर की कोटिंग की जाती है, पेपर और की साइजिंग वगैरह में, पेपर के अंदर पेपर जो होता है हमारा जो है कागज़ होता है, तो उसको इम्प्रूव करने के लिए, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स को इम्प्रूव करने के लिए भी स्टार्च का यूज़ होता है, ठीक है ना। अब स्टार्च का एक और यूज़ होता है, तो ये इथेनॉल की जो है प्रोडक्शन में हेल्प करती है, इथेनॉल, ठीक है ना, इथेनॉल की प्रोडक्शन में हेल्प करती है स्टार्च। तो ये कैसे होता है, तो इसके लिए दो प्रोसेस होते हैं, एक फर्मेंटेशन का होता है, आप आगे जाके फर दो टाइप के प्रोसेस होते हैं, फर्मेंटेशन और सेक्रीफिकेशन होती है। तो अलग-अलग तरीके से होते हैं, क्या चीज़ें हैं वो आप आगे अंदर जो है इनकमिंग क्लासेस में पढ़ेंगे। तो ये याद रखिए कि स्टार्च जो है हम यूज़ करते हैं आर्टिफिशियली, कि हम इससे जो है इथेनॉल की जो है हमारे पास क्या बनाते हैं, एंड ये लॉन्ड्रीज में यूज़ होता है। स्टार्च को मेरे ख्याल से स्टार्च जो है लॉन्ड्रीज में ऐसे यूज़ होता है, मैंने नाम सुना था इसका, जो है हम कलफ वगैरह यूज़ करते हैं मेरे ख्याल से, मुझे हंड्रेड परसेंट कन्फर्म नहीं है। तो हम जो कलफ कॉटन वाले कपड़े होते हैं तो कलफ का कुछ पाउडर वगैरह होता है, तो उसको हम कड़क करने के लिए यूज़ करते हैं कि हमारे जो कपड़े कड़क हो जाएं, ठीक है ना। तो मेरे ख्याल से ये जो चीज़ है ना, ये जो चीज़ है तो लॉन्ड्रीज में इस हिसाब से यूज़ होती है, कलफ या कड़क करने के लिए कपड़ों को, तो उसको कलफ कहा जाता है। तो ये लॉन्ड्रीज में भी यूज़ होती है एंड इथेनॉल के फॉर्मेशन में। तो ये कुछ सोर्सेज जो है हमारे पास थे, इसके जो हम केसेस को हासिल कर सकते हैं एंड कुछ यूजेस थे इंपॉर्टेंट।